सलाम व जूले। से आप जानते हैं कि देश भर में कोरोना के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं और इस बार वाला जो डबल म्यूटेंट स्ट्रेन बोलते हैं जिसको, ये बहुत तेज़ी से फैलता है और इसके साथ ही ये कुछ ज़्यादा इम्पैक्ट कर रहा है पिछले साल के वायरस से। इसलिए हम मीडिया में देख रहे हैं कि ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ रही है, वेंटिलेटर्स की डिमांड बढ़ रही है, आईसीयू की डिमांड बढ़ रही है। डिस्ट्रिक्ट करगिल में भी कल तक की जो रिपोर्ट है उसके हिसाब से हमारे 212 पॉजिटिव केसेस है, उसमें से 7 जो है वो ऑक्सीजन सपोर्ट पे है और एक वेंटिलेटर पे है। तो हम देख रहे हैं कि मार्केट में या बाकी जगहों पे लोग बहुत ज़्यादा जमा हो रहे हैं। पता नहीं उनको लग रहा है कि शायद करगिल में केसेस कम हैं या इसका इम्पैक्ट कम होगा। ये मैं बताना चाहूँगा, ये बहुत गलत बात है, ऐसा बिल्कुल ना सोचें। पूरे हिंदुस्तान की हालत आप देख रहे हैं। इसी सिलसिले में आज हमने दो ऑर्डर्स निकाले हैं। एक तो नाइट कर्फ्यू का ऑर्डर निकाला है, जिसको कोरोना कर्फ्यू का नाम भी दिया है हमने यहाँ पे, और जो रात को 9 बजे से सुबह 7 बजे तक रहेगा। इसमें बहुत ही कम एक्टिविटीज़ हमने परमिट करके रखी है, जैसे पेट्रोल पंप हो गए, एलपीजी, एटीएम्स हो गए बैंक के, इसके बाद केमिस्ट और हॉस्पिटल्स हो गए। इनको छोड़ के बाकी सारी एक्टिविटीज़ बंद रहेगी, सो that यहाँ पे बिल्कुल भी लोग जमा ना हो और रात भर लोग यहाँ वहाँ घूमते ना रहे। इसके साथ ही हमने दूसरा ऑर्डर यहाँ पे निकाला है, जिसमें हमने सेक्शन 144 इम्पोज किया है और साथ में ही रेस्ट्रिक्शन ऑन गैदरिंग्स लगाई है, जिसमें हमने इनसाइड अगर किसी हॉल में किसी को गैदरिंग करनी है उसमें हमने 25 लोगों की परमिशन लिमिट रखी है, और अगर बाहर आउटडोर में किसी को गैदरिंग करनी है उसमें हमने 50 लोगों की लिमिट रखी है। जी, ये हम इसमें हम अभी ट्रायल बेसिस पे लगाया है, बिकॉज़ हम देख रहे हैं कि रात में बहुत सारे लोग बाहर घूम रहे हैं और कोविड एसओपीज़ का बिल्कुल भी उसको फॉलो नहीं कर रहे हैं, इसलिए हमें रेस्ट्रिक्शन लगाने पड़ रहे हैं नाइट कर्फ्यू वाले। इसके साथ ही हम बाकी सारे जो हमारे मजहबी इदारे हैं या फिर जो भी सोशल पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनके साथ मिलके एक मंडे को हम मीटिंग रख रहे हैं। इसमें और भी अगर कुछ रेस्ट्रिक्शन लगाने रहे उसमें फ़ैसला होगा। बट मैं लोगों से अपील करना चाहूँगा आपके माध्यम से कि जितने भी लोग बाहर से आ रहे हैं उनको हमने स्ट्रिक्ट होम क्वारंटाइन के लिए बोला है, लेकिन उनको लगता है कि वो एडमिनिस्ट्रेशन को या पुलिस को चकमा दे के बाहर जाके बहुत बहादुरी का काम कर रहे हैं। ये मैं आपको बोलूँगा, ये आप बहादुरी नहीं है, बेवकूफ़ी का काम कर रहे हो। इसमें आप खुद के साथ ही अपने परिवार वालों को, अपने दोस्तों को और अपने बाकी जिनसे भी आप मिलते हैं उनको ख़तरे में डाल रहे हो। तो ऐसा बिल्कुल ना करें। जब तक आपकी टेस्ट रिपोर्ट नहीं आ जाती तब तक आपको होम क्वारंटाइन रखना है, सो that आप दूसरों को इन्फेक्ट ना करें और हमारी सारी आवाम को बचा के रखें।